माहसू देवता मंदेर एक ह JESUS हिंदूहों का प्राचीन मंदेर है जो की भगवन माहसू देवता को समर्पित है यह मंदेर भारत के उत्रकंट राज के हनौल गउँ में सित है महसु देवता मंदिर देहरदून से लगबग 190 किलो मिटर और मसूरी से 156 किलो मिटर दूर चकरता के पास हनौल गाउं में टोल्स नदी के पूरी टटपर है महसु इस खशित्र के मुखे देवता हैं और हनौल और आसबास के गाउं के लोग स्वारा महसु देवता मंदिर में पूला की जाती है अनौल का ये मंदिर गाउं उत्राखंट की पहाड़ी हिस्तों यमुना नदी के पश्यम सिर्मौर जिले के ट्रांस गिरी खशित्र और हिमाचल प्रदेश के शिमलाज जिले के प्रमुक हिस्तों में तधा इन खशित्रों में रहने वाले लोगों के लिए एक तीर तस्तल ह महसु को नक्षित्रों के लोग न्याय का देवता के नाम से भी जानते हैं इन शित्रों में महसु देवता को न्याय के देवता और मंदिर को न्यायलय के रूप में माना जाता है आज भी महसु देवता के उपासक मंदिर में न्याय की गुहार और आपती समस्याओं का समधान मांगते हैं आसानी से देखे जा सकते हैं महसु देवता एक नहीं चार देवताओं का सामुहिक नाम है और स्थानी भाशा में महसु शब्द महा शिव का अपभरंज है चारो महासू भाईयों के नाम बासिक महासू, पाबासिक महासू, बूठिया महासू और चालदा महासू है एक शेतर के लोग इन चारो भाईयों को भगवान शिप के ही रूप में माने जाते हैं महासू देवता का यह मंदिर नभी शतापदी में बनाया गया था। मंदिर प्रारंब में हुना वास्तुशल्प सैली में बनाय गया था लेकिन समय के दौरान इस मंदिर को मिश्रित वास्तुशल्प सैली में बनाय गया है इस मंदिर को तरखंट के धहरदून सरकल में प्राचीन मंदिर की भारतिय पुरातत्तो सर्विक्षन सूची में शामिल किया गया है हिंदू पुरानिक कथाओं के असार किरमक नाम का एक राक्छस इस गाउं में रहने के लिए लोगों को ही डिलत करता था गाउं के लोग इस राक्षस से परशान हो गएской भगवान श्रीव vib q की और भगवान श्रीव ने मानने में काम्याब रहे कुछ सालों बाद एक ग्रामेड अपने खेत में खेती करते हुए चार शिवलिंग विले जिन्हें देवलारी देवी बोथा पाफसिक वासिक और चालदा के चार बहादुर पुत्रों के नाम पर रखा गया था तब से ग्रामेडों ने अभगवान श शुरू कर दिया इस्वेशल डैस्क न्यूस प्लस